Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा कैसे हो, क्या हाल चाल, सब ठीक ठाक, पढ़ाई लिखाई चल रहा है? हम लोग इंट्रोडक्शन 5.7 के पार्ट टू को आज देखने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पार्ट वन को देखा था, उसमें हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ों को डिस्कस किया था, लेकिन आज square को डिस्कस करने वाले हैं। तो थोड़ा सा हम लोग रिकैप कर लेते हैं कि आखिर हम लोगों ने क्या-क्या चीज़ों को लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया है, क्योंकि ये पार्ट टू है तो आपको पार्ट वन आना ज़रूरी है। तो देखो यहाँ पे आप तो उस लेक्चर को बहुत डिटेल से पढ़ लिए होंगे, लेकिन थोड़ा सा रिकैप कराते हैं कि हम लोगों ने क्वाड्रिलेटरल से शुरू किया था जिसके फोर साइड्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने टाइप्स ऑफ Quadrilaterals को देखा था, जिसमें parallelogram, rhombus, rectangles, squares, trapezium and kite के बारे में हमने बताया था कि ये सब उसके टाइप्स हैं, जिसमें हम लोगों ने पैरेललोग्राम को डिस्कस कर लिया, रोम्बस को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। आज अच्छा rectangle को डिस्कस किया था क्या? नहीं, square rectangle को हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया है, तो इन सब को हम लोग आज डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने यहाँ पे पैरेललोग्राम के बारे में देखा था कि पैरेललोग्राम में जो है ना वो एग्जैक्टली अपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं, ठीक है। आपको जैसा कि ध्यान होगा यहाँ पे हमने पैरेललोग्राम के बारे में बताया हुआ है कि पैरेललोग्राम एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल होता है जिसके दोनों अपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें उसके बाद हम लोगों ने रोम्बस को डिस्कस किया था, जिसमें हमने बताया था कि एक ऐसा स्पेशल पैरेललोग्राम जिसके ऑल साइड्स इक्वल होती है, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे थोड़ा सा इस बात को भी चर्चा कर दिया था कि ऑल रोम्बस पैरेललोग्राम होता है, लेकिन ऑल पैरेललोग्राम रोम्बस नहीं होता है, ठीक है भाई। तो आज हम लोग चलते हैं, शुरू करते हैं square को, और square के बारे में थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना कि ए पैरेललोग्राम, अच्छा पैरेललोग्राम है in which all the sides are equal, जिसमें सभी के सभी साइड्स कैसे होंगे भाई मेरे, बराबर होंगे, and each angle measures 90 degree, और हर एक एंगल कितने होंगे तो 90 डिग्री होंगे। तो भाई जब पैरेललोग्राम है जिसमें ऑल साइड्स इक्वल है तो देखो, और हर एक एंगल 90 डिग्री है, तो वो फिगर बिल्कुल ऐसा बनेगा। देखो यहाँ पे पैरेललोग्राम बेटा कितने सारे साइड्स होंगे, फोर साइड्स होंगे, एंड अपोजिट साइड्स आपके पैरेलल भी होंगे। तो आपको यहाँ पे अपोजिट साइड्स पैरेलल ही बनाना है। यहाँ पे देखो ये आपने क्या किया ना कि एक ऐसा पैरेललोग्राम बनाया, ओ शिट क्यों ऐसा हो रहा है भाई मेरे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप क्या कहोगे कि जितना लंबा ये है उतना ही लंबा ये है, उतना ही लंबाई इसकी है, उतना ही लंबाई इसकी है। इसका मतलब कि ऑल साइड्स इसके इक्वल हैं। तो यहाँ पे हम नेमिंग कर देते हैं, ये रहा ए बी सी और डी, ध्यान से देखना तो यहाँ पे आप देखोगे कि ऑल साइड्स इक्वल हैं। A B is equals to B C is equals to C D is equals to D A, ठीक है, ऑल साइड्स इक्वल है। एंड ईच एंगल 90 डिग्री, हर एक एंगल बेटा 90 डिग्री है। यहाँ पे देखो हर एक एंगल कैसा है, तो हर एक एंगल 90 डिग्री है। तो आप यहाँ पे ये कह सकते हो कि angle A is equals to angle B is equals to angle C is equals to angle D. अब वो भी किसके इक्वल होगा, तो 90 डिग्री के इक्वल होगा। समझ में आ गया क्या? अच्छा अच्छा, यहाँ पे आप ये तो कह ही सकते हो कि इसके अपोजिट साइड्स पैरेलल होंगे। अपोजिट साइड्स क्योंकि पैरेललोग्राम है तो अपोजिट साइड्स तो इसके पैरेलल होंगे ही होंगे। इसमें खास बात जो आपको सीखनी है वो इसके डायगोनल के बारे में सीखनी है। देखो ये डायगोनल है और ये भी डायगोनल है, तो दोनों जो डायगोनल्स हैं तो ये दोनों डायगोनल ओ पे क्या कर रहे हैं कि इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे गौर से देखना तो ये वाला जो डायगोनल गया तो इसको आधा आधा बांट दिया, आधा उधर कर दिया और आधा इधर कर दिया। ये वाला जो डायगोनल गया तब भी आधा आधा बांट दिया, बेटा जितना इधर है उतना ही इधर है। ये बात को आप समझो। इसका मतलब कि डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर। और खास बात यह है कि 90 डिग्री बनाते हुए, 90 डिग्री बना, जैसे रोम्बस में 90 डिग्री बना रहा था ना, जहां पे भी डायगोनल इंटरसेक्ट कर रहा था, वैसे ही square में भी जहां पर डायगोनल इंटरसेक्ट करेगा वहां पे एग्जैक्टली 90 डिग्री बनाएगा। भाई देख रहे हो, समझ रहे हो? हाँ बिल्कुल। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा कि diagonal bisect each other perpendicularly, diagonal bisect, bisect each other, each other at 90 degree. आप ऐसे भी लिख सकते हो, परपेंडिकुलरली नहीं लिख कर करके कि 90 डिग्री पे वो बाइसेक्ट करता है एक दूसरे को। समझ में आ रही है बात? इसका मतलब ये हो गया कि OB is equals to OD होगा। यहाँ पे ये देख लो, OB is equals to OD होगा। अच्छा अच्छा, OA is equals to OC होगा, OA is equals to OC होगा। और सुनो, ये और ये डायगोनल्स भी बराबर होते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पे पूरे के पूरे डायगोनल जब बराबर हैं तो ये चारों पार्ट आपस में बराबर है, यानी O A, O B, O C, O D, तो ये सबके सब आपस में बराबर हो जाएंगे। ठीक है, 90 डिग्री में मैं एक लिख देता हूं एंगल ए ओ डी। यहाँ पे एंगल ए ओ डी बेटा कितना हो जाएगा, तो ए ओ डी जो है वो 90 डिग्री हो जाएगा। समझ में आ रहा है? वैसे ही आप ए ओ बी भी ले लो 90 डिग्री, बी ओ सी ले लो 90 डिग्री, जो लेना है ले लो, हर एक एंगल जो बनेगा वो वहां पे 90 डिग्री बनेगा। बोलो समझ में आ रहा है? तो diagonal bisect each other at 90 degree. यहाँ पे डायगोनल्स आर इक्वल भी कह सकते हो, इसके जो डायगोनल्स है ना वो दोनों के दोनों डायगोनल्स इक्वल होते हैं, तो डायगोनल्स आर इक्वल. तो यहाँ पे आपने डायगोनल्स को इक्वल बता दिया।
और कौन कौन से, तो AC is equals to B D कह डालोगे कि जो AC है वो एग्जैक्टली BD के बराबर हो जाएगा। समझ में आया क्या कि Square क्या होता है एंड Square की प्रॉपर्टीज क्या होती है? यस सर, समझ में आ गया सर। तो जल्दी से subscribe कर दो ना मेरे भाई, हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। क्यों? क्योंकि आपको नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके रखेंगे तो जितनी भी सारी वीडियोस आपकी आती जाएंगी वो आपको इन्फॉर्म होता जाएगा। आप बहुत अच्छे से class 6 पास कर लोगे मेरे भाई। चलो भाई, यहाँ Square आपने देख लिया बेटा, तो आगे हम लोग चलते हैं Square के बाद trapezium को देखते हैं। अच्छा, rectangle हम लोगों ने नहीं देखा है क्या? Square देख लिया, Quadrilaterals, पैरेललोग्राम, रोम्बस। अच्छा, rectangle भी हम लोगों ने चर्चा कर लिया था, देखें जरा। हाँ, रोम्बस है, ठीक है, रोम्बस के बाद पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम, हाँ, rectangle तो हम लोगों ने चर्चा ही नहीं किया है I think. Rhombus, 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 yes. अच्छा, उसके बाद हम लोगों ने क्या किया कि एग्जैक्टली, एग्जैक्टली Square को हम लोगों ने देख लिया, लेकिन rectangle को हम लोगों ने अभी तक नहीं देखा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, rectangle भी देखना पड़ेगा। आगे क्या हो गया, trapezium. तो उससे पहले हमें क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे rectangle आपको बता देते हैं बेटा, rectangle को भी जानना जरूरी है। आप rectangle नहीं जान रहे हैं और trapezium जान जाएंगे तो आपको दिक्कतें आएंगी। देखो rectangle किसे कहते हैं, एक ऐसा parallelogram, a parallelogram, a parallelogram having all have in which each angle, in which, in which each angle, जिसमें हर एक एंगल जो होगा ना, a parallelogram in which each angle is right angle, is right angle, उसकी राइट एंगल होगी। राइट एंगल कहने का मतलब कि 90 डिग्री होगा। Each angle is right angle is called a rectangle, is called a rectangle. उसे हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, तो उसे हम लोग rectangle बोलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे समझो rectangle के बारे में क्या कहा गया कि ऐसा पैरेललोग्राम जिसकी हर एक एंगल जो है वो राइट एंगल होनी चाहिए। तो देखो बेटा, ये एक ऐसा पैरेललोग्राम है जिसकी हर एक एंगल राइट एंगल है। यहाँ ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है और ये भी 90 है। समझ में आ रहा है बात? तो यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि अगर सर ये ए बी सी डी है, ठीक है, तो जब पैरेललोग्राम है तो अपोजिट साइड्स पैरेलल तो होंगे ही होंगे। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि opposite sides are parallel, Opposite sides are parallel, के अपोजिट साइड्स पैरेलल होंगे। पैरेलल होने की वजह ये है कि वो पैरेललोग्राम है। तो अब आप कैसे लिख सकते हो कि A B is equals to D, sorry A B parallel D C, ये लिख सकते हो कि ये जो ए बी है वो डी सी के पैरेलल है, एंड ये जो ए डी है बेटा वो किसके पैरेलल है, तो बी सी के पैरेलल है। तो यहाँ पे A D parallel B C, ये बात तो क्लियर हो गया पैरेललोग्राम होने के वजह से। अच्छा, अपोजिट साइड्स इक्वल भी होते हैं, तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि opposite sides are equal, opposite sides बराबर होंगे। अब देखो यहाँ पे अपोजिट साइड कौन है, ए बी का अपोजिट डी सी है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे A B is equals to D C, ठीक है। अच्छा, ए डी का अपोजिट कौन है, बी सी है, तो यहाँ पे आप लिखोगे A D is equals to B C. ये बात क्लियर हुआ है क्या? हाँ सर, ये बात तो क्लियर हो गया। ऑल एंगल्स यहाँ पे बेटा 90 डिग्री है, तो each angle, each angle is 90 degree या राइट एंगल। आप क्या बोलोगे कि हर एक एंगल कैसा है बेटा यहाँ पे, तो राइट एंगल है। इसका मतलब कि एंगल ए एंगल बी बराबर है, एंगल सी बराबर है, एंगल डी बराबर है, किसके बराबर है, तो 90 डिग्री के बराबर है सर। अच्छा अच्छा, यहाँ डायगोनल की बात कर लेते हैं, तो इसके डायगोनल्स बेटा इक्वल होते हैं, डायगोनल्स दोनों के दोनों कैसे हो जाएंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ diagonals are equal, but parallelogram के डायगोनल इक्वल नहीं होते थे, डायगोनल्स आर इक्वल, रोम्बस के भी डायगोनल्स इक्वल नहीं होते थे। तो जब डायगोनल इक्वल है तो आप ये कह डालोगे कि A C is equals to B D, तो अब आप यहाँ पे लिख दो A C is equals to B D, A C और बी डी आपस में कैसे हो जाएंगे, इक्वल होंगे। लेकिन एक और खास बात डायगोनल के बारे में सीख लो, डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, कहने का मतलब ये है कि अगर ओ पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है तो आधा इधर आधा इधर हो जाएगा, यानी कि diagonal bisect each other, diagonal, diagonal bisect, bisect each other, एक दूसरे को वो बाइसेक्ट करता है, लेकिन 90 डिग्री पर नहीं करता, Square में 90 डिग्री पे करता है, रोम्बस में 90 डिग्री पे करता है, बट rectangle में नहीं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि O A is equals to O C, O A किसके बराबर होगा, ओ सी। अच्छा, O B is equals to O D, तो O B is equals to O D. और खास बात ये है ना कि ये सब बराबर होगा, O A, O B, O C, O D, क्योंकि दोनों डायगोनल्स इक्वल हैं, तो हम सबको आपस में इक्वल कर देते हैं।
तो आपने rectangle को भी बहुत बढ़िया से समझ लिया। तो एक छोटी सी बात को यहाँ पे अब आपको बताना है कि all squares are rectangle, all squares are rectangle, जितने भी स्क्वायर्स हैं वो सभी के सभी rectangle होंगे। ट्रू होगा या फॉल्स होगा ये बताना है। और यहाँ पे आपको बताना है कि all rectangles are squares, all rectangles, जल्दी जल्दी सोच बेटा, जल्दी से सोच करके आपको बताना है, ऑल रेक्टेंगल्स आर स्क्वायर्स, ठीक है, सभी के सभी रेक्टेंगल्स जो है वो स्क्वायर्स हैं। आप बताओ जल्दी से इसका आंसर करो दोनों का। तुम कहोगे yes sir all square rectangles, ये सर ट्रू हो जाएगा, इसलिए ट्रू होगा क्योंकि rectangle में सभी के सभी, सॉरी square में सभी के सभी rectangle की प्रॉपर्टीज होती है। जैसे कि यहाँ पे सर square देख लीजिए, square में देखिए, square में कहा गया है कि हर एक rectangle में क्या होता है, हर एक एंगल 90 होता है, तो लीजिए सर इसमें भी हर एक एंगल 90 है। अच्छा rectangle क्या होता है, पैरेललोग्राम होता है, तो सर ये भी एक पैरेललोग्राम है, बस हो तो गया, यही दो कंडीशन तो हमें फुलफिल करना था। अच्छा, लेकिन हर एक rectangle square होता है ये कहना फॉल्स है। देखो तो ये वाला rectangle square होगा क्या, जरा बताना, ये तो rectangle rectangle ही रहेगा, तो नहीं। और अगर हम इसी को, ये स्पेशल टाइप का rectangle है square एक्चुअली में, तुम देखोगे तो यहाँ से हम कट कर दिए, ठीक है, इधर से छोटा कर दिए, इतना छोटा करते जा रहे हैं कि वो हमारा ऑल साइड्स इक्वल हो जाए, तो वैसे रेक्टेंगल्स को हम लोग square कहेंगे। समझ में आ रहा है क्या? तो हाँ, ये दोनों बात आपने समझ लिया, बहुत अच्छी बात है। तो अब आप जो है ना एक्सरसाइज करेंगे ना, तो एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चंस को अब आप बना डालेंगे। ऑल square rectangle होता है, लेकिन हर एक rectangle square नहीं होता है। समझ में आ रहा है क्या? यस सर आ रहा है। यानी कि आपने क्या समझ लिया कि पैरेललोग्राम में, पैरेललोग्राम में कौन-कौन से बातों को समझा, तो यहाँ पे देखो आपने ये समझ लिया कि जो पैरेललोग्राम है ना सर, वो एग्जैक्टली कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे समझो कि सबसे पहले तो पैरेललोग्राम की बात की जाए तो ये रोम्बस पैरेललोग्राम हो जाएगा, ठीक है, हर एक रोम्बस पैरेललोग्राम होगा, हर एक rectangle पैरेललोग्राम होगा। देखो ना, इसके दोनों अपोजिट पेयर्स जो होते हैं साइड से, वो पैरेलल हो जाते हैं। अच्छा, हर एक square भी सर पैरेललोग्राम होगा, तो हाँ ये बात आप ध्यान में रखोगे जब भी पूछा जाएगा कि हर एक रोम्बस पैरेललोग्राम होगा, कहोगे यस सर, हर एक rectangle भी, हर एक square भी। तो ये पैरेललोग्राम फैमिली में से थे। अब हम लोग चलते हैं trapezium के बारे में डिस्कस करते हैं कि व्हाट इज trapezium.
तो यहाँ पे ध्यान दो कि trapezium a quadrilateral having exactly one pair of parallel side. अच्छा, पैरेललोग्राम में यहाँ पे टू पेयर्स होते थे, लेकिन यहाँ पे केवल वन पेयर पैरेलल होना चाहिए, दूसरा से कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि सर हम यहाँ पे एक इधर ले लिया मैंने और दूसरा हमने क्या किया कि इधर ले लिया। देखिए सर ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, बस हो गया, ये आपका Trapezium बन जाएगा। इसको यहाँ से ज्वाइन कर दो और इसको यहाँ से ज्वाइन कर दो। लो भैया ये आपका बन चुका है। क्या बन चुका है? तो Trapezium बन चुका है। आप इसका नेमिंग कर दो, ए बी सी डी हो गया। तो अब यहाँ पे देखना कि क्या होगा, तो वन पेयर पैरेलल होगा। इसका मतलब कि यहाँ पे क्या है बेटा, ए बी जो है ना वो डी सी के पैरेलल है, तो ए बी पैरेलल डी सी हो गया। बस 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 इतना ही कंडीशन से ये आपका Trapezium कंप्लीट हो गया कि ये Trapezium हो जाएगा। बोलो बच्चा समझ में आया कि नहीं आया? क्यों ये Trapezium है? क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हो कि वन पेयर इसके पैरेलल है। तो ठीक है भाई, हमें बताना कि ये Trapezium होगा कि नहीं होगा। यहाँ पे आपको बताना है कि ये Trapezium होगा कि नहीं होगा। चलो भाई बताओ। देखो ये दोनों यहाँ पे पैरेलल है तो बिल्कुल Trapezium है सर। ये इसलिए Trapezium है क्यों? क्योंकि इसके जो दो पेयर्स हैं अपोजिट वाले वो पैरेलल हैं और ये नॉन पैरेलल है, ये वाला और ये वाला, ये पैरेलल नहीं है बेटा। ये देखो ये आगे जाकर कर करके इंटरसेक्ट कर जाएगा, देखो इधर गया इधर गया, ये यहाँ पे इंटरसेक्ट कर जाएगा, इसीलिए ये दोनों लाइन पैरेलल नहीं है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यस सर ये जो है ना वो एग्जैक्टली Trapezium है। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर है? आगे बढ़े क्या? लेकिन उससे पहले हमें बताना कि Square, अच्छा पैरेललोग्राम Trapezium होगा कि नहीं होगा। आप हमें बताओ कि पैरेललोग्राम Trapezium होगा कि नहीं होगा। तुम कहोगे सर पैरेललोग्राम में तो दोनों पेयर पैरेलल होता है तो वो Trapezium नहीं होगा। बेटा जिसमें दोनों पेयर पैरेलल हो तो क्या उसमें एक पेयर पैरेलल नहीं होगा? मैंने ये कहा कि ये आपका पैरेललोग्राम है। Trapezium चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि एक पेयर पैरेलल देख लेना है, ठीक है। और बहुत खुशी की बात है कि इस पैरेललोग्राम में एक पेयर क्या सर, दोनों के दोनों पेयर से यहाँ पे पैरेलल हो जाते हैं। तो हम यहाँ पे ये कहेंगे कि सर ये एक पेयर तो होगा ही, दूसरा भी हो जाएगा, लेकिन दूसरा से मतलब नहीं है यार, एक पेयर पैरेलल हो गया ना, बस डायरेक्ट बोल देंगे कि यस ये हमारा Trapezium होगा। अच्छा तो जितने भी पैरेललोग्राम्स हैं वो सभी के सभी Trapezium हैं। आपसे पूछा जाएगा कि Square Trapezium है क्या है, आपसे पूछा जाएगा कि Rectangle Trapezium है कि नहीं है, तो बिल्कुल है। आपसे पूछा जाएगा कि रोम्बस Trapezium है कि नहीं है, तो आप कहेंगे कि रोम्बस भी Trapezium है। बोलो समझ में आ रहा है क्या? क्योंकि सर ये सभी के सभी ऐसे Quadrilateral हैं जिसमें वन पेयर अपोजिट साइड्स तो पैरेलल होते ही होते हैं। खुशी की बात यह है कि दो दो पेयर होते हैं और Trapezium बताने के लिए तो एक पेयर होना चाहिए। इसका मतलब कि ये सभी के सभी बेटा आपके Trapezium फैमिली में आ जाएंगे। क्लियर है क्या? यस सर। अच्छा सुनो, इसमें एक स्पेशल Trapezium को समझना है और वो जो स्पेशल Trapezium है वो एग्जैक्टली कौन सा है, तो आइसोसेलेस Trapezium है, ठीक है। अच्छा rectangle भाई साहब यहाँ उठ कर करके चले आए थे, नालायक कौन बोला था तुमको यहाँ आने के लिए। अब यहाँ पे देखो rectangle तो हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, तो अब यहाँ पे आइसोसेलेस Trapezium को समझना है कि कैसे Trapezium को हम लोग आइसोसेलेस बोलेंगे। आपने आइसोसेलेस ट्रायंगल को पढ़ा होगा जिसमें दो साइड्स इक्वल होते हैं, वैसे ही a trapezium whose non parallel sides are equal, यानी कि इक्वल होना चाहिए। क्या इक्वल होना चाहिए? नॉन पैरेलल साइड। यस, ये तो देखो बेटा पैरेलल साइड जो है ना वो आपको इक्वल, यहाँ पे पैरेलल साइड्स के बारे में बात नहीं की गई है। ये जो नॉन पैरेलल साइड है ना, एक ये और दूसरा ये, ये दोनों इक्वल होना चाहिए। तो अगर ये दोनों इक्वल हो गया तो अब आप कहेंगे कि यस ये आइसोसेलेस Trapezium है। तो जरा बताना कि ये आइसोसेलेस Trapezium है कि नहीं है। सबसे पहले तो ये एक पैरेलल है, इसका मतलब कि A B parallel D C है, तो ये Trapezium है। लेकिन आइसोसेलेस है कि नहीं कब पता चलेगा, जब हम यहाँ पे बताएंगे कि ये जो ए डी है वो किसके बराबर हो गया, तो बी सी के बराबर हो गया। अगर ए डी बराबर बी सी भी है तो ये फिर आइसोसेलेस Trapezium हो जाएगा। बोलो समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है क्या कि आपको केवल और केवल पैरेलल साइड से कोई मतलब नहीं है, जो नॉन पैरेलल साइड्स है ना वो देख लो कि वो आइसोसेलेस Trapezium तभी होगा जब नॉन पैरेलल साइड्स इक्वल होंगे। जरा मेरे को यहाँ पे बताना कि यहाँ ये क्या आइसोसेलेस Trapezium होंगे बेटा, बता जरा। ये देखो, ये यहाँ पे देखो तो तुम कहोगे नहीं सर ये नॉन पैरेलल साइड तो ये इतना ही बड़ा है और ये कितना बड़ा है भाई, ये इतना बड़ा है, तो ये आइसोसेलेस Trapezium नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि non parallel sides are not equal. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ non parallel, non parallel sides are not equal, are not equal. जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो बराबर नहीं है, तो भैया कैसे हो जाएगा ये आइसोसेलेस Trapezium? समझ में आ रहा है क्या? एंड ये बेटा आइसोसेलेस Trapezium है। आइसोसेलेस Trapezium क्यों है? क्योंकि इसके नॉन पैरेलल साइड्स जो हैं वो आपके इक्वल हैं, जितना ये है उतना ही ये है।
समझ में आ रहा है क्या? देखो ना यहाँ पे मैं ऐसा भी बना डालता हूँ, ये ऐसे है और ये इतना बड़ा है, ठीक है, तो ये भी आपके नहीं है। तो आइसोसेलेस Trapezium भी आपने समझ लिया क्या? क्लियर हो गया? तो आपने Trapezium भी देखा और आइसोसेलेस Trapezium भी देख लिया, ठीक है भाई। अब kite को हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। kite के बाद ये आपका Quadrilateral चैप्टर द एंड हो जाएगा। उसके बाद हम उसके सॉल्यूशंस को बताएंगे, फिर हम लोग पॉलीगन पढ़ेंगे, फिर थ्री डी शेप्स पढ़ेंगे, उसके बाद ये चैप्टर ही खत्म हो जाएगा। इसीलिए टेंशन ना लेना। इसके बाद जो हम सॉल्यूशन कराएंगे ना इसका, उस सॉल्यूशन को जरूर करना, क्योंकि उसमें एक रेगुलर के बारे में बताने वाले हैं, उसमें एक नया कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं जो कि वो एक्सरसाइज में ही बताया जाएगा। सॉल्यूशन जब करेंगे उस एक्सरसाइज का तो उसी वाले लेक्चर में बताया जाएगा, इसीलिए इसका सॉल्यूशन जरूर कर लेना। फिलहाल अभी तुम यहाँ पे kite पे ध्यान दो, पतंग पतंगबाजी करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले क्या हमारे चैनल को subscribe कर रखे हो? Subscribe करो तभी तो मजा आएगा। Subscribe कर करके रखो, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखो, समझे भाई, तभी आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। सपोर्ट करो, देखो कितने कम सब्सक्राइबर्स हैं और लाइक्स भी बहुत कम हैं, तो आप लाइक किया करो इस वीडियो को और इस चैनल को subscribe किया करो। आप फ्रेंड के साथ शेयर कर देते हो कि नहीं भाई? शेयर कर दो ना यार, इतने अच्छे से पढ़ा तो रहे हैं, ठीक है, कोई इश्यू नहीं। चलो भाई हम लोग kite को देख लेते हैं कि kite क्या होता है। देखो एक क्वाड्रिलेटरल, अच्छा पता ये चला कि क्वाड्रिलेटरल ही होगा kite, ठीक है। उसको kite तब कहेंगे if it has two pairs of equal adjacent side, यानी कि दो पेयर जो है ना इक्वल एडजेसेंट साइड। एडजेसेंट कहने का मतलब होता है कि बगल वाला, और टू पेयर्स कहने का मतलब कि दो जोड़ी। देखो जैसे कि ये और इसके बगल वाला ये, दोनों को इक्वल होना पड़ेगा। तो ये क्या हो गया कि ये two pairs of adjacent sides equal, ठीक है, बट अनइक्वल अपोजिट साइड्स और अपोजिट से, अच्छा सुनो, ये भी जो है एडजेसेंट साइड्स है बेटा, ये भी है ना एडजेसेंट साइड्स, ठीक है। अब कहोगे यस सर ये तो आप kite बना दिए हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको इरेज कर देते हैं, ये वाला चीज हमें नहीं देखना है, ठीक है ना। और थोड़ा सा हम चीजों को और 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 अच्छे से करते हैं, तो और अच्छे से करने के लिए थोड़ा सा बड़ा बना देते हैं, ठीक है। ये देख बेटा, ये kite लग रहा है क्या आपको? तो kite लग रहा है तो देखो ये दोनों बगल वाले आपस में इक्वल हैं और ये दोनों भी बगल वाले आपस में इक्वल हैं, लेकिन अपोजिट वाले अनइक्वल है। इसके अपोजिट कौन सा है? ये वाला अनइक्वल है। इसके अपोजिट कौन सा है? ये वाला अनइक्वल है। तो kite में बेटा जो हमें पढ़ना है वो ये सब चीज नहीं रहेगा, ऐसा दिखने में आपको लगेगा। तो हम इसका नेमिंग कर देते हैं कि ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, जिसमें सी डी बराबर सी बी है। सी डी किसके बराबर है? सी बी के बराबर है। एंड अच्छा ये देखो ए बी बराबर ए डी है, तो ए बी बराबर ए डी है। आपने देख लिया है क्या कि बगल वाला तो बराबर होगा, लेकिन अपोजिट वाला अनइक्वल होगा, बराबर नहीं होगा। उसे हम लोग क्या कहेंगे? Kite कहेंगे। क्या कहेंगे? Kite कहेंगे। क्या कहेंगे? Kite कहेंगे। हो हो, वाह, Kite आपने देख लिया, समझ भी लिया। तो भाई साहब यहाँ तक हम लोगों ने अभी तक जो डिस्कस किया वो काफी सारे Quadrilaterals के टाइप्स को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। ये Kite आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको मैंने बता दिया ताकि आप आगे की थोड़ी सी एडवांस बातों को जान करके रखो। बेटा तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं ना, इसीलिए इतनी अच्छी अच्छी बातों को, सारी बातों को बता दिया करते हैं, ताकि हमें ये ना रहे कि हाँ मैंने बच्चों को नहीं बताया और आपको ये ना रहे कि हाँ सर ने मुझे नहीं बताया। ऐसा हो सकता है क्या? आप मुझे सपोर्ट करो, फिर देखो मैं तुम्हारे लिए क्या क्या ना करता हूँ, ठीक है। तो भाई अब जाकर कर करके आप एक्सरसाइज जो भी है, जो एक्सरसाइज अभी आप पढ़ रहे हैं उस एक्सरसाइज को आप बना लोगे, और बनाने के बाद में जो हम Next Lecture लेके आएंगे उसमें उसके सॉल्यूशन को डिस्कस कर रहे होंगे, तो सॉल्यूशन पे भी आप ध्यान देना, उसको ज़रूर पढ़ना, क्योंकि उसमें भी नई बातों को हम सिखाने वाले हैं, ठीक है। तो आज की कहानी यहीं तक। ओके बाय, गुड नाइट।